नमस्कार दोस्तों welcome to my another video मेरा video के लिए video देखने के लिए धन्यवाद। आज की जो video है, मैं बता रहा हूं कीवर्ड प्लानिंग फॉर वीडियोज। अगर आप video बनाते हैं तो words किस तरह के देंगे। keywords का मतलब होता है, की का मतलब होता है चाबी और words का मतलब होता है शब्द। जैसे आप देखते हैं keywords, मतलब की का मतलब होता है ऐसी चाबी, ऐसा words जो आपके video के टाइटल को एक सुंदर बना दे और आपके सर्च रैंक मतलब आपके video को टॉप में ला दे। दोस्तों, तो की का मतलब जानते हैं कि ऐसा चाबी, ऐसा words, keywords जो आपके video को एक नया दिशा दे दे, एक यूनिक words, यूनिक कस्टमाइजेशन। तो कीवर्ड प्लानिंग फॉर वीडियोज, अपने video के लिए आप किन किन शब्दों का प्रयोग करेंगे, किस कैसे शब्दों का प्रयोग करेंगे दोस्तों। जो कि आप YouTube के लिए video बनाते हैं तो अपने video के लिए आप शब्द का प्रयोग करते होंगे, तो कैसे शब्दों का प्रयोग करेंगे दोस्तों। शब्द का प्रयोग तभी होगा जब वो उसका हेडिंग पता चलेगा आप किस टॉपिक पे video बना रहे हैं। अगर वो फूड से रिलेटेड video बना रहे हैं, खाना से रिलेटेड बना रहे हैं, या do it yourself DIY होता है, मतलब आप किसी चीज को रिसाइकिल कर रहे हैं, तो वो त, आपको समझना पड़ेगा कि आपके video का कंटेंट क्या है। उस कंटेंट के अनुसार आपको पहले सर्च करना है, कहां पे, गूगल पे, अपने video से रिलेटेड चीज को। अब फूड में भी दोस्तों बहुत तरह का आता है। आप घर पे खाना बनाते हैं, बाहर खाना खाते हैं, स्ट्रीट फूड होता है, देसी फूड होता है, विलेज फूड होता है, या किसी ट्रेडिशनल फूड होता है जो कि आप सिर्फ घर में बनाते हैं, पारंपरिक फूड होता है जो कि आपके घर में ही बनता है। दादी अम्मा या पुराने लोग घर पे कोई खाना बनाते थे जो उसकी रेसिपी सिर्फ आपको पता होगी, आपके घर वालों को पता या आपके स्टाइल में होगा। तो आप अपने यूनिकनेस को दिखाइए। जैसे मेरा चैनल का नाम है लव अमन, तो मैंने L U V A M A N लिखा है। आप डिफरेंट डिफरेंट स्टाइल में लिखे लव अमन। जब डिस्क्रिप्शन आप डालेंगे तो 5000 words का डिस्क्रिप्शन होता है YouTube में और 100 words का टाइटल लिखा जाता है। जब 5000 words की आप लिखेंगे डिस्क्रिप्शन, तो इस तरह से आप डिफरेंट डिफरेंट अल्फाबेट को, अपने चैनल के अल्फाबेट को कभी छोटा, कभी बड़ा, कभी स्मॉल में, कभी बिगर लेटर में लिखना पड़ेगा आपको। हैशटैग जरूर डाले, lovely food by love Aman और tasty food by love Aman, food tour by love Aman, खाना खजाना लव अमन। इस तरह से 5 मिनट में पनीर की सब्जी बनाए, healthy food by love Aman, desi chicken by love Aman, kitchen tips and tricks by love Aman, chicken बनाए मेरे स्टाइल में, देसी चिकन लव अमन के साथ। तो इस तरह से आप आई कैचिंग और जिस तरह से आपके video रैंक में आ जाएगी दोस्तों। जब तक आप डिस्क्रिप्शन नहीं डालेंगे, जब तक आप अपना कीवर्ड का प्लानिंग नहीं करेंगे, तब तक आप दोस्तों video अच्छा आपका बनाने के बाद भी आपको कोई फायदा नहीं होगा। दूसरी चीज, do it yourself में जैसे आप कर रहे हैं recycling by Aman, recycling by this person, I have recycled, how to recycle bottles और how to make nice, आप कैसे सुंदर प्लास्टिक बॉटल से एक अच्छा कंटेनर या अच्छा बॉक्स रखने की बना सकते हैं बाय लव अमन। अमन आपका चैनल का नाम होना चाहिए अंत में, अमन के साथ या अपने चैनल के साथ मेरे द्वारा विथ, इस तरह से बाय विथ, इस तरह का प्रयोग आप अंग्रेजी में जरूर लगाइएगा। मिक्स कीजिए लैंग्वेज, हिंदी में भी लिखिएगा ताकि आपके video को रैंकिंग मिले, आपके video को लोग देख सके। दोस्तों 5000 words का डिस्क्रिप्शन होता है, इसमें आप एक चीज और डाल सकते हैं जो डालना है कि आप अपने YouTube सोशल मीडिया का जो इंस्टाग्राम का है वो पेज लिंक भी यहां लिख सकते हैं। तो ये आप जब video बनाएंगे तो उस कंटेंट के अनुसार उसकी कीवर्ड की प्लानिंग होती है दोस्तों। किसी भी कंटेंट, जैसे अगर मैं फैशन से रिलेटेड बात करूंगा तो फैशन से रिलेटेड ही कीवर्ड मिलेगा, words देखना पड़ेगा। अब फैशन से रिलेटेड कितने words है, मान लीजिए स्टाइल, स्टाइल मारना, स्टाइल कपड़ा पहनेगा तभी बू क्लोथ्स, तो ये सारे चीज फैशन से आगे। तो दोस्तों इस तरह से अगर आप इस तरह से प्लानिंग करके अपने words को, अपने सब्जेक्ट को अगर आप YouTube पे डालते हैं अच्छे तरीके से प्लानिंग करके, डिस्क्रिप्शन, टाइटल, थंबनेल्स अच्छे बना के, तो I hope आपकी भी video अच्छी होगी, आपके भी video देखेंगे लोग और आप भी अपने YouTube चैनल से अच्छा ग्रोथ पा सकते हैं। आपको ये जानकारी कैसी लगी, अच्छी लगी हो तो जरूर मुझे कमेंट कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और अपने सवाल को मेरे कमेंट में रखिएगा। जय हिंद, जय भारत।